स्टूडेंट्स, आज हम क्लास सेवन्थ की Exercise 2.7 करेंगे। इसके वन टू फोर क्वेश्चन हम पहली वीडियो में कर चुके हैं। आज क्वेश्चन फाइव करेंगे। Find seven divide seven divide three point five. तो इसको कैसे करेंगे हम, पहले तो पॉइंट हटाएंगे। सेवन डिवाइड, पॉइंट के बाद वन नंबर है तो नीचे क्या आ जाएगा, टेन। और अब क्या करेंगे, सेवन डिवाइड को मल्टीप्लाई में चेंज करेंगे तो इसका रेसिप्रोकल हो जाएगा थर्टी फाइव बाई टेन का क्या हो जाएगा, टेन बाई थर्टी फाइव। तो सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, तो ये हमारा आया टेन, तो टेन बाई फाइव। अब ये फाइव वन जा फाइव और फाइव टू जा टेन, तो हमारा क्या आया, टू आंसर। ये था हमारा फर्स्ट पार्ट। तो सेकंड पार्ट इसका thirty six divide zero point two. तो पहले तो पॉइंट हटाएंगे, thirty six divide zero two, point के बाद एक नंबर है तो नीचे क्या आएगा, टेन। अब क्या करेंगे, इसको डिवाइड को मल्टीप्लाई में चेंज करेंगे तो थर्टी सिक्स मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई में तो ये इसका टू बाई टेन का रेसिप्रोकल हो जाएगा, टेन बाई टू हो जाएगा। अब इसको काट दो, टू वन जा और टू वन जा टू एट जा, तो एटीन मल्टीप्लाई टेन क्या होगा, वन एट्टी। इसका आंसर वन एट्टी। तो ये था हमारा सेकंड पार्ट। थर्ड पार्ट हमारा three point two five divide zero point five. तो क्या करेंगे, थ्री पॉइंट टू फाइव डिवाइड, ये थ्री पॉइंट टू फाइव है तो इसका भी पॉइंट हटाएंगे तो नीचे क्या आ जाएगा, हंड्रेड, ये पॉइंट हट जाएगा। और डिवाइड जीरो पॉइंट फाइव है तो पॉइंट के बाद एक नंबर है तो नीचे टेन आ जाएगा। अब इसको क्या करेंगे, three two five by hundred और डिवाइड को मल्टीप्लाई में चेंज करेंगे तो इसका रेसिप्रोकल हो जाएगा, क्या हो जाएगा, टेन बाई फाइव। तो वन जीरो से वन जीरो कैंसिल, फाइव से इसको कैंसिल करो, फाइव सिक्स जा थर्टी, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, तो सिक्सटी फाइव बाई टेन। तो ये कंप्लीट नहीं करेगा तो हम इसको और नहीं काटेंगे क्योंकि पॉइंट करने में हमें इजी रहेगा। सिक्सटी फाइव बाई टेन, नीचे टेन है तो क्या हो जाएगा, सिक्स पॉइंट फाइव, एक नंबर से पहले पॉइंट लग जाएगा, तो इसका आंसर हुआ सिक्स पॉइंट फाइव।
फोर्थ पार्ट है three thirty point nine four divide zero point seven. पहले तो क्या करेंगे हम, पॉइंट हटाएंगे तो three zero nine four point के बाद टू नंबर हैं तो डिवाइड आ जाएगा हंड्रेड और डिवाइड जीरो पॉइंट सेवन है तो सेवन लिखेंगे और पॉइंट के बाद वन नंबर है तो नीचे टेन आ जाएगा। अब क्या करेंगे, डिवाइड को मल्टीप्लाई में चेंज करेंगे तो ये एज it is और मल्टीप्लाई और इसके नेक्स्ट जो है फ्रैक्शन वो रेसिप्रोकल हो जाएगा टेन बाई सेवन। तो जीरो से जीरो कैंसिल और इसको सेवन से ये सेवन वन जा सेवन, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट, टू बचे ट्वेंटी नाइन, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट और वन बचा सेवन टू जा फोर्टीन। तो अब और पूरा नहीं कटेगा तो इसको नहीं काटेंगे हम क्योंकि पॉइंट में इजी रहेगा। Four four two by ten है हमारा। तो अब वन जीरो है तो इसमें क्या है, वन नंबर से पहले पॉइंट लग जाएगा। तो ये हमारा आंसर हुआ फोर्थ पार्ट का। फिफ्थ पार्ट है हमारा zero point five divide zero point two five. तो पहले तो पॉइंट हटाएंगे तो ये क्या आया फाइव, पॉइंट के बाद वन नंबर है टेन डिवाइड और ये ट्वेंटी फाइव, पॉइंट के बाद टू नंबर है तो नीचे आ जाएगा हंड्रेड। अब डिवाइड को क्या करेंगे, मल्टीप्लाई में चेंज करेंगे तो ये क्या हो जाएगा hundred by twenty five, one zero से वन जीरो कैंसिल और फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव टू जा टेन, तो हमारा इसका क्या होगा टू आंसर। ये था हमारा फिफ्थ पार्ट। सिक्स पार्ट करते हैं। सिक्स पार्ट हमारा, सिक्स पार्ट हमारा seven point seven five divide zero point two five. पहले तो हम इसके पॉइंट हटाएंगे, सेवन सेवन फाइव, पॉइंट के बाद टू डिजिट है तो आएगा hundred divide two five, point के बाद कितने नंबर है टू, तो आ जाएगा हंड्रेड। अब डिवाइड को क्या करेंगे, मल्टीप्लाई में चेंज करेंगे। तो मल्टीप्लाई में चेंज किया तो अगले नंबर का क्या हो जाएगा रेसिप्रोकल। तो ये हंड्रेड से हंड्रेड कैंसिल, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव वन जा टू बचे, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, टू बचे, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव से फिर फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव वन जा, तो हमारा क्या आया थर्टी वन आंसर। तो सेवन्थ पार्ट करते हैं।
सेवन्थ पार्ट में हमारा seven six point five divide zero point one five. तो पहले तो पॉइंट हटाएंगे, सेवन सिक्स फाइव, पॉइंट के बाद वन नंबर है तो नीचे टेन आएगा, डिवाइड इसमें पॉइंट के बाद कितने नंबर हैं, टू, तो हंड्रेड आ जाएगा। अब डिवाइड को मल्टीप्लाई में चेंज करेंगे, तो मल्टीप्लाई में चेंज किया तो नेक्स्ट फ्रैक्शन का रेसिप्रोकल हो जाएगा हंड्रेड बाई फिफ्टीन। तो वन जीरो से वन जीरो कैंसिल, और इसको काटेंगे फाइव थ्री जा फिफ्टीन और फाइव वन जा टू बचे, फाइव फाइव जा और फाइव थ्री जा। तो अब थ्री पे थ्री फाइव जा फिफ्टीन और थ्री वन जा, तो ये हमारा फिफ्टी वन मल्टीप्लाई टेन क्या आया, फाइव हंड्रेड टेन। तो ये इसका आंसर हुआ सेवन्थ पार्ट का। अब एट्थ पार्ट करते हैं हम। एट्थ पार्ट में हमारा three seven point eight divide one point four. तो क्या करेंगे, पहले तो पॉइंट हटाएंगे, पॉइंट के बाद वन नंबर है नीचे टेन आएगा, और इसमें क्या है पॉइंट के बाद वन नंबर तो इसमें भी टेन आएगा। अब डिवाइड को मल्टीप्लाई में चेंज करेंगे, तो मल्टीप्लाई में चेंज किया तो नेक्स्ट फ्रैक्शन का रेसिप्रोकल हो जाएगा, तो टेन से टेन कैंसिल। अब इसको अगर टू से काटे, टू सेवन जा फोर्टीन, टू वन जा और वन सेवनटीन हो गया, टू एट जा सिक्सटीन, वन बचा, टू नाइन जा एटीन, और अब सेवन पे कट जाएगा, सेवन टू जा फोर्टीन, फोर बचे, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, तो ये हमारा आएगा ट्वेंटी सेवन आंसर। एट्थ को पार्ट है। अब नाइन्थ पार्ट करते हैं। नाइन्थ पार्ट में क्या है हमारा, ये टू पॉइंट सेवन थ्री और डिवाइड वन पॉइंट थ्री। तो two point seven three divide, पहले तो क्या करेंगे, पॉइंट हटाएंगे, पॉइंट हटाएंगे तो टू सेवन थ्री, पॉइंट के बाद टू नंबर है हंड्रेड आ जाएगा, डिवाइड और ये क्या थर्टीन, पॉइंट के बाद वन नंबर है तो नीचे टेन आ जाएगा। अब डिवाइड को मल्टीप्लाई में चेंज करेंगे तो ये नेक्स्ट फ्रैक्शन जो है इसका रेसिप्रोकल हो जाएगा उसका टेन बाई थर्टीन। तो जीरो से जीरो कट, इसको थर्टीन टू जा ट्वेंटी सिक्स, वन बचा थर्टीन वन जा थर्टीन, तो हमारा क्या आया ट्वेंटी वन बाई टेन। तो आंसर क्या हुआ, जीरो वन है तो वन नंबर से पहले पॉइंट लग जाएगा, ये हमारा टू पॉइंट वन आंसर होगा।
तो हमारा फिफ्थ क्वेश्चन कंप्लीट हुआ। सिक्स क्वेश्चन करते हैं। A vehicle covers a distance of 43.2 kilometre. Vehicle क्या है? 43.2 किलोमीटर कितने पेट्रोल में करता है? 2.4 लीटर ऑफ पेट्रोल में। How much distance will it cover in 1 litre? 1 litre में वो कितना कवर करेगा? तो क्या होगा इसका, क्या लिखेंगे? Distance, distance covered, covered in कितने में? 2.4 लीटर में। 2.4 लीटर कितना कर रहा है 2.4 लीटर में? 43.2 किलोमीटर। तो अब निकालना कितना है? वन, वन में, तो distance covered in 1 litre तो क्या हो जाएगा? 43.2 डिवाइड हो जाएगा 2.4। तो ये हमारे किलोमीटर आएंगे। अब इसको सोल्व कर दो, 43.2 बाई 2.4 है तो क्या करेंगे, पॉइंट हटाएंगे तो 432 बाई 10 हो जाएगा। पॉइंट के बाद 1 नंबर है और नीचे क्या है 2 4, तो इसमें पॉइंट के बाद 1 नंबर है तो इसका ऊपर 10 चला जाएगा। 10 से 10 कैंसिल। तो अब इसको किस पे, 4 पे काट देते हैं। 4 6 जा 24, 4 1 जा 4, और ये 2 नंबर एक बार एक 2 नंबर लिए इकट्ठे तो 0 लग जाएगी, और 4 8 जा 32। अब ये 6 पे जाएगा, 6 1 जा 6, 4 बचे, 6 8 जा 48। तो हमारा क्या आया, 18 किलोमीटर। तो आंसर हमारा क्या आया, 18 किलोमीटर। तो 2.4 लीटर में वो कितनी डिस्टेंस कवर करता है, 43.2। तो 1 लीटर में वो 18 किलोमीटर डिस्टेंस कवर करेगा। तो ये एक्सरसाइज हमारी कंप्लीट हुई और ये चैप्टर की लास्ट एक्सरसाइज थी। तो ये हमारा चैप्टर कंप्लीट हुआ। और आपको वीडियो कैसे लगी हमें ज़रूर बताना, और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करके हमें बताया करो कि आपको वीडियो कैसी लगी। और अगर कोई आपको प्रॉब्लम है तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में लिखकर हमसे पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ओके, बाय बाय।